कहानी फैल रही है उसी के चारों तरफ निकालना था जिसे दास्ता के अंदर से नमस्कार मैं हूँ राजीव और आप देख रहे हैं घूमता हुआ आईदा नेता प्रतिपक्षानी लीडर अफ अपोजिशन राहुल गांधी के एक ट्वीट ने बीजेपी को परिशान कर दिया है दोस्तों अपने इस ट्वीट में राहुल ने यह आशंका जताई है कि उन पर एडी छापे मारी की तैयारी कर रही है और इस बात को तीन दिन बीच चुके हैं लेकिन बाकी सियासी हलचलों की तरह ये बात इतनी जल्दी शान्त होती हुई दिखाई नहीं दे रही है और ऐसा माना जा रहा है कि बीजेपी इस ट्वीट में लंबे वक्त तक इस ट्वीट से परिशान रह सकती है दरसल रहुल के इस ट्वीट में नकेवल बीजेपी और मोधी सरकार की नियत पर सवाल उठा दिया गया है बलकि देश की समविधानिक संस्थाओं की साक पर नए सिरे से सवाल खड़े हो गये हैं ये वही सवाल हैं जो पिछली सरकार में भी मोधी सरकार पर उठते रहे हैं लेकिन तब बीजेपी बहुमत के घमंड से चूर थी और इस बार हालात बदले हुए हैं अब बीजेपी मुखिता दो दलों के सहारे सत्ता में आई है और यही वज़ा है कि मोधी भी अब जैश राम नहीं कहते हैं बलकि जैजगनात कहने लगे हैं लेकिन क्या नारे बदल देने मातर से बीजेपी अपना बचाओ कर पाएगी ये दिल्चस्प सवाल राजनिती में खड़ा हो गया है वैसे भी राहूल गांधी जिस अंदाज की राजनिती कर रहे हैं उसमें बीजेपी को हर बार अपने बचाओ के लिए नए सीरे से धाल बनानी पड़ती है तो ये देखना भी दिल्चस्प होगा दोस्तों की राहूल गांधी के ट्वीट का मुकाबला करने के लिए बीजेपी कौन सी धाल बनाती है क्या है राहूल का ट्वीट जिस पर सियासत में नया उबाल आया है पहले उसे देख लेते हैं राहूल के ट्वीट को देखते हैं जिस से कैसे सियासत में नया उबाल आ गया है दरसल इस ट्वीट में राहूल गांधी ने एक तरफ संसद में दिये गए अपने भाशन की याद दिला दी है कि कैसे चक्रवी हुआले भाशन में बीजेपी उलज गई है और दूसरी तरफ इसी ट्वीट में एडी के डिरेक्टर को उन्होंने सीधे टैग करके मोधी को चुनोती दे दी है कि राहूल किसी भी किसम की करवाई से डरते नहीं है और चाहे उन पर कितना भी दवाब क्यों न बनाया जाए वो तूटने वाले नहीं है कॉंग्रेस सांसत प्रमोत तिवारी ने बताया है कि राहूल गांधी किस मिट्टी के बने है आई ज़रा प्रमोत तिवारी जी के इस बयान को सुन लेते हैं ये इंद्रा गांधी का पोता है जिसने पाकिस्तान के दो टुक्डे कर दिये थे ये राजियू गांधी का बेटा है जिसने इस आधुनी भारत का निर्मान किया है ना इसे डरा सकते हो ना इसे परिशान कर सकते हो ना जुका सकते हो ये सासी है निडर है पहली बार देखने को मिल रहा है लोक सवा में कि एक बहादूर नौजवान देश के किसानों मजदूरों की समस्याओं को उठा रहा है आप जानते हैं कि राहूल गांधी को बदनाम करने और उनकी छवी खराब करने में बीजेपी ने सालों साल मेहनत की और पानी की तरह पैसा खर्च किया बीजेपी का एक ही सूप्रीम एजंडा यही रहा कि किसी भी तरह राहूल गांधी को एक आपरास्थन्गीक राजनता के तौर पर जनटा के बीच पेश करे। कहा जा सकता है कि हिंदुस्तान की सियासी कहानी से राहूल के किरदार को बाहर साबित करने की कोशिश बीजेपी ने की, लेकिन आज का माहल बता रहा है कि बीजेपी अपनी इस कोशिश में बुरी तरह फेल हो चुकी है। केवल कॉंग्रेस नेता ही नहीं बलकि इंडिया गटबंधन के बाकी नेता भी अब राहुल गांधी के साथ ही खड़े हुए दिखाई देते हैं और अब उन्हीं की तरह निडर राजनिती करते हुए बीजेपी की आँख में आँख डाल कर चुनोती देते हुए इंडिया ग प्रदेश में पिछड गई है और फिर भी योगी को हटा नहीं पा रही है दरसल राहुल गांधी ने राजनिती में बेख़ौफ होकर काम करने की जो शैली अपना ली है अब इंडिया गटबंधन उसी पर चल रहा है और बीजेपी समझ नहीं पा रही है कि इसका मुकाबल करेंगे कि किस तरह एक एक करके बीजेपी की सारी रनीती को राहुल ने नाकाम कर दिया है और ये भी समझेंगे कि सत्ता के दो महिने में राहुल के सामने किस तरह हापने लगी है बीजेपी लेकिन आगे बढ़ने से पहले आए देख लेते हैं राहुल गांधी का एक और जो 29 जुलाई को राहुल गांधी ने किया था। इंडिया देश का X-ray सामने लाकर रहेगा। और संसद में अपने इस संकल्प को उन्होंने दोहराया तो मोधी सरकार के माथे पर बल पड़ गए। अपना बचाओ करने के चक्कर में अनुराग ठाकुर को BJP ने आगे किया कि वे देश के गदारों को गोली मारो डॉट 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 को जैसा ही कोई बयान दे कर BJP की मजबूती दिखाएंगे। लेकिन अनुराग ठाकुर ने जिनकी जाती का पता ही नहीं जैसी बात बोलकर सीधे सीधे एक बड़ी आबादी को BJP के खिलाफ कर दिया। लेकिन अब जाती के सवाल पर वो नेता प्रतिपक्ष की जात पूछने वाले की पीठ ठोकें तो ये समझ जाना चाहिए कि उनकी अपनी सोच क्या है। लोगों की आवाज राहुल गांधी उठाते थे और सडक पर लोगों के बीच पहुंसते थे। तब BJP मीडिया के जरीए अपने पक्ष में माहौल बनाने का काम कर लिया करती थी। लेकिन अब वही मीडिया नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी को भी पूरा समय देने लगा है। राहुल के चक्रवियू हुआले भाशन पर में इस्ट्री मीडिया में चर्चाएं हुई और इसके अलावा भी राहुल अब भी हाथरस से लेकर मनिपुरा और वाइनाड तक पहुँचे हुए हैं। उसमें भी यही कहा जाने लगा है कि जो काम प्रधान मंत्री को करना चाहिए वो राहुल गांधी कर रहे हैं। और यही वजह है और यही बात अब बीजेपी को खटकने लगी है। इस पहले सत्र में राहुल ने नीट पेपर लीक और अगनीवीर जैसे मुद्दों पर सरकार को कटखरे में खड़ा किया। बीजेपी ने इसका तथ्यात्मक जबाब देने की जगह व्यक्तिगत आलोचना और छीटा कशी की मगर राहुल के सवालों से खुद को बचा नहीं पाई। और अभी चल रहे दूसरे सत्र में राहुल ने चक्रवियूह पद्मियूह की व्याख्या करते हुए जो बाते उठाई उसमें नीट के अलावा बेसमेंट में डूबने से मौत, किसानों को MSP, पत्रकारों को कंटेनर में बंद करना और जातिकत जंगना जैसे अहम सवालों पर संसद में अपनी बात रखी और पूरा सत्ता पक्ष उनके सामने बौना नजर आया। बात नहीं की बलकि सडक पर उतर कर भी वो लोगों के बीच हमेशा की तरह पहुँचे अभी दो दिन राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाइनाड में थे, वहां राहतकारियों का जाइज़ा दोनों ने लिया और इससे पहले भी राहुल गांधी नई दिल्ली में ल रोसा दिलाया की अन्याय नहीं होने देंगे राहुल सल्तानपूर के रास्ते में ही रामचैत मोची से भी मिले और उनके साथ चपल बनाई जूते सिलना सीखा और उनकी समस्या सुनी और अगले ही दिन उन्हें जूते सिलने वाली मशीन भेट कर दी राहुल जब राय बरे बार की शादी की चर्चाएं खूब चल रही थी इस शादी में परधान मंत्री से लेकर लगभग सारे नेता पहुंचे लेकिन राहुल गांधी नहीं पहुंचे पांच किलो अनाज लेने वाले 80 करोड लोग इस बात को देख रहे हैं कि परधान मंत्री नरेंर मोदी अंब के तलाश रही है सिंग रावत ने कहा कहते हैं न कि चोर की दाढ़ी में तिन का तो वही भय राहुल गांधी को सता रहा है एडी अपना काम करती है लेकिन वो भयभीत क्यों है एडी का काम है रेड करना वो रेड मारेगी इसमें डर की कोई बात नहीं है वहीं दिनेश शर्मा ने कहा वे राहुल गांधी के कारण उन्हें रात को नींद नहीं आती है इसलिए जो मन आता है वो ट्वीट करते हैं उनकी बातों को जनता गंभीरता से नहीं लेती है जबकि गिरिराज सिंग ने कहा मैं समझता हूँ ये देश का दुरभाग्य है कि राहुल गांधी समवेधानिक प राहुल को जितना आप रासंगिक बताए या उन्हें गंभीरता से ना लेने की बात कहे लेकिन उस पर राहुल की हर बात का असर होता ही है जहां तक सवाल एडी की छापे मारी का है तो यहां राहुल अभी दोनों तरफ से जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं अगर एडी न पारी नहीं हुई तो जनता यही समझेगी कि मोदी सरकार ने राहुल से डर कर अपने कदम वापस खीच लिए वैसे इतना तैह है कि राहुल ने आधी रात को यूँ ही कोई ट्वीट नहीं किया होगा एडी के सूत्रों ने जरूर उन्हें कोई खबर दी ही होगी वैसे लो पारी नहीं है कि यह और बात की रस्ते भी हो गए रोशन दिये तो हमने तिरे वास्ते जलाए थे तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे खबरों के नए आईने के साथ तब तक देखते रहिए डीवी लाइब नमस्कार झाल